नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Deep Sangeet Vlogs पर, जहां हम आपको करवा चौथ व्रत की पूरी जानकारी देंगे। आज हम जानेंगे करवा चौथ व्रत की कथा, इसकी पूजा विधि और इस पर्व का महत्व। अगर आप पहली बार करवा चौथ का व्रत रख रही हैं या फिर जानना चाहती हैं कि इसे सही तरीके से कैसे मनाया जाता है, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं करवा चौथ के पौराणिक महत्व की। आखिर ये व्रत क्यों रखा जाता है और इसकी शुरुआत कैसे हुई? करवा चौथ की कहानी। करवा चौथ की शुरुआत एक पौराणिक कथा से होती है। एक समय की बात है, एक महिला थी जिसका नाम था करवा। करवा अपने पति से बहुत प्रेम करती थी। एक दिन उसके पति नदी में स्नान कर रहे थे, तभी एक मगरमच्छ ने उन्हें पकड़ लिया। करवा ने अपनी भक्ति और साहस से यमराज को बुलाया और उनसे अपने पति की रक्षा की गुहार की। यमराज ने पहले करवा की बात को अनसुना किया, लेकिन करवा के दृढ़ निश्चय और प्रेम से प्रभावित होकर उन्होंने मगरमच्छ को मारकर करवा के पति को नया जीवन दान दिया। यमराज ने करवा के समर्पण को देखकर वचन दिया कि जो भी महिला अपने पति की लंबी आयु के लिए इस दिन व्रत करेगी, उसका पति दीर्घायु होगा। तब से करवा चौथ का व्रत रखा जाने लगा। व्रत की तैयारी और पूजा विधि। अब जानते हैं कि करवा चौथ का व्रत कैसे रखा जाता है और इसकी पूजा विधि क्या है। सरगी का महत्व। करवा चौथ के दिन महिलाएं सूर्योदय से पहले सरगी खाती हैं, जो उन्हें उनकी सास द्वारा दी जाती है। सरगी में फल, मिठाई, सूखे मेवे और पानी होता है। सरगी खाने के बाद महिलाएं दिन भर बिना जल और अन्न ग्रहण किए व्रत करती हैं। दिन भर व्रत रखना। इस दिन महिलाएं सजती संवरती हैं और व्रत रखती हैं। वे निर्जला व्रत करती हैं, जिसका अर्थ है बिना पानी पिए पूरा दिन व्यतीत करना। व्रत के दौरान महिलाएं न केवल अपने पति की दीर्घायु के लिए प्रार्थना करती हैं, बल्कि यह एक ऐसा समय होता है जब वे अपनी आस्था और शक्ति को मजबूत करती हैं। पूजा की तैयारी। शाम को महिलाएं करवा माता की पूजा करती हैं। इसके लिए मिट्टी का करवा, दिया, रोली, चावल और मिठाई से पूजा की जाती है। चंद्रमा को अर्घ्य। जब चंद्रमा निकलता है तब महिलाएं छलनी से चंद्रमा को देखती हैं और फिर अपने पति का चेहरा देखकर व्रत तोड़ती हैं। पति अपनी पत्नी को पानी पिलाकर व्रत तुड़वाता है और फिर महिलाएं भोजन करती हैं। व्रत का महत्व और समर्पण। करवा चौथ केवल एक धार्मिक व्रत नहीं है, बल्कि यह पति पत्नी के रिश्ते को और गहरा करने का प्रतीक है। यह व्रत प्रेम, विश्वास और त्याग का प्रतीक है। इस व्रत में पति भी अपनी पत्नी के इस त्याग और प्रेम को सम्मान देते हैं। ये पर्व हमारे रिश्तों में और मिठास और विश्वास लाता है। तो दोस्तों, ये थी करवा चौथ व्रत की कहानी और पूजा विधि।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप आने वाले त्योहारों की और भी जानकारी प्राप्त कर सकें। धन्यवाद और आप सभी को करवा चौथ की शुभकामनाएं।